Hello everyone, Sukanya study में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है letter, word and sentence. क्या है? Letter, word and sentence. आज हम लोग जानेंगे कि letter क्या होता है, वर्ड क्या होता है और sentence क्या होता है। ये english का बहुत ही बेसिक टॉपिक है और अगर आप english पढ़ रहे हो तो आपको बहुत ज़रूरी है ये पता होना कि letter क्या होता है, वर्ड क्या होता है, sentence क्या होता है। अगर आपसे कोई पूछे कि ये letter, word, sentence होता क्या है तो आप उसको किस तरह से रिप्रेजेंट करोगे। ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप english पढ़ रहे हो, सीख रहे हो तो जानना, ठीक है। तो आज यही तीन बेसिक टॉपिक पे हम लोग बात करेंगे। तो चलिए देखते हैं। फर्स्ट है हमारा letter. क्या है? Letter. A letter is the smallest unit of a word. क्या बोल रहा है? A letter is the smallest unit of a word. जो letter होता है वो कोई भी वर्ड का क्या है, सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट होता है। Letter बोले तो ए टू जेड, जिसको हम लोग अल्फाबेट भी कहते हैं। पूरा english में अगर देखें तो जितने भी वर्ड होते हैं, वर्ड से sentence बनते हैं, sentence से पैराग्राफ बनते हैं, पैराग्राफ से आप देखते होंगे चैप्टर बन जाते हैं और चैप्टर से बुक बन जाते हैं। उस पूरे में क्या letter के अलावा और कुछ होता है? सब कुछ letter से ही बना होता है। इसलिए यहाँ बोला जा रहा है कि a letter is the smallest unit of a word. Letter क्या है कि वर्ड का स्मॉलेस्ट यूनिट होता है। एक एग्जाम्पल देखते हैं। क्या है कि जिस तरह घर होता है, ठीक है, क्या होता है, अगर कोई छोटा घर बनाता है, कोई बहुत बड़ा घर बनाता है, लेकिन उसका बेसिक यूनिट क्या होता है, ईंट होता है। ईंट ईंट जोड़कर ही ना बहुत बड़ा होता है। उसी तरह letter से क्या होता है, वर्ड बनते, वर्ड से sentence बनते, sentence से पैराग्राफ, पैराग्राफ से चैप्टर्स बन जाते हैं और चैप्टर से पूरा का पूरा बुक बन जाता है। तो क्लियर कट है, letter का मतलब बस इतना समझना है कि a letter is the smallest unit of a word. Letter क्या है, वर्ड का सबसे छोटा यूनिट है, क्योंकि letter से ही वर्ड बनता है, ठीक है। अब नेक्स्ट हम लोग देखेंगे कि वर्ड क्या होता है और sentence क्या होता है। ओके, तो चलिए देखते हैं। अब वर्ड, letter देख लिया हम लोगों ने, अब देखेंगे वर्ड कि वर्ड क्या होता है। तो क्या लिखा हुआ है कि a group of letters, a group of letters which gives a complete sense is called word. क्या बता रहा है कि जो वर्ड होता है वो ग्रुप ऑफ letters होता है, लेकिन वो letter से हमको कंप्लीट सेंस, मतलब कंप्लीट वो मीनिंगफुल होना चाहिए, पता चलना चाहिए कि वो letter, वो जो letter के अरेंजमेंट से वो वर्ड बना है उसका मतलब क्या है, ठीक है। मतलब वर्ड तो होंगे, letters से बना होंगे वर्ड, लेकिन वो वर्ड का एकदम सिस्टमैटिक अरेंजमेंट होना चाहिए जिससे क्या है कि उसका मीनिंग का पता चले, ठीक है। देखिए एक बार फिर से देखिए इसका definition, a group of letters, a group of letters which gives a complete sense is called word. यहाँ कहने का मतलब क्या है कि वर्ड क्या होता है, एक ग्रुप ऑफ letters होता है, मतलब letters का ग्रुप होता है, वो letters के ग्रुप से बना होता है, लेकिन उससे हमको कंप्लीट सेंस का पता चलना चाहिए, मतलब क्या वो बोल रहा है, उसका मीनिंग क्या है, वो हमको कंप्लीट पता चलना चाहिए, उसी को हम वर्ड कहते हैं। कुछ एग्जाम्पल यहाँ देखें, जैसे डॉग। डॉग का मतलब हमको पता चल रहा है कि क्या है, मतलब ये मीनिंगफुल होना चाहिए। यहाँ letter से ही वर्ड बने हुए, और मीनिंगफुल भी होना चाहिए। दो कंडीशन है कि मतलब उनका अरेंजमेंट इतना सिस्टमैटिक ढंग से होना चाहिए कि उसका जो मीनिंग है वो हमको क्लियर कट पता चले, ठीक है। तो डॉग है, कैट है, काउ है, एक्सेट्रा, मतलब ये सब का क्या है कि हमको मीनिंग पता चल रहा है। लेकिन यहाँ पर देखिए डॉग को ही इस तरह से लिखा गया ओ जी डी, क्या इसका कोई मीनिंग है? नहीं। यहाँ पर भी अगर मान लीजिए कि जिस तरह से डेफिनेशन है कि ग्रुप ऑफ लेटर्स है, तो ये भी तो ग्रुप ऑफ लेटर्स है ना, लेकिन इसको हम वर्ड नहीं कह सकते। क्यों नहीं कह सकते? क्योंकि इससे हमको कोई भी मीनिंग का पता नहीं चल रहा है। वर्ड का डेफिनेशन में दो कंडीशन भी है कि वो लेटर्स से तो बना होता ही है, लेकिन वो वर्ड जो लेटर्स से बना है वो इतना सिस्टमैटिक ढंग से उसका अरेंजमेंट होना चाहिए जिससे हमको उसका मीनिंग क्लियर कट पता चले। ये भी ग्रुप ऑफ लेटर्स ही है लेकिन वर्ड नहीं है क्योंकि ये मीनिंग लेस है। क्लियर है? देखिए ये भी यहाँ सी ए टी कैट, ये तो कैट है, ये तो वर्ड है, इसका मीनिंग तो पता चल रहा है कि कैट मीन्स बिल्ली होता है, लेकिन ये जो सी टी ए लिख दिया है, क्या इसका कोई मीनिंग पता चल रहा है? कुछ पता चल रहा है? ये भी ग्रुप ऑफ लेटर्स है, लेकिन क्या हम इसको वर्ड कह सकते हैं? नहीं कह सकते क्योंकि इसका कुछ मीनिंग पता नहीं चल रहा है। यहाँ ओ डब्ल्यू सी, यहाँ तो पता चल रहा है कि काउ मीन्स गाय होता है, तो ये तो वर्ड है क्योंकि ये ग्रुप ऑफ लेटर्स भी है और इसका मीनिंग भी पता चल रहा है। बट ये जो ओ डब्ल्यू सी दिया हुआ है इसका कुछ भी मीनिंग पता नहीं चल रहा है। ये ग्रुप ऑफ लेटर्स जरूर है लेकिन इसे बिल्कुल मीनिंग लेस है। तो अब आपको समझ में आया कि वर्ड क्या है? वर्ड जो है वो ग्रुप ऑफ लेटर्स से बना हुआ, मतलब लेटर्स का ग्रुप से बना हुआ है, ठीक है। लेकिन उसका अरेंजमेंट इतना सिस्टमैटिक होना चाहिए, उसका अरेंजमेंट इस तरह से होता है कि हमको उसके मीनिंग का पता चलना चाहिए कि वो वर्ड का क्या मीनिंग है, मतलब वो वर्ड मीनिंगफुल होना चाहिए। ये सब भी लेटर्स के ग्रुप ही है। देखिए तो ये तीन लेटर का ग्रुप है ना, ये भी तीन लेटर का ग्रुप है, ये भी तीन लेटर का ग्रुप है, लेकिन इन सब का कुछ भी मीनिंग पता नहीं चल रहा है, इसलिए हम इसको वर्ड नहीं कह सकते। लेकिन यहाँ देखिए ये ग्रुप की ही बात करें अगर, तो ये भी तो ग्रुप ऑफ लेटर्स है ना, one two three four five, five letters का ग्रुप है और इसका मीनिंग भी पता चल रहा है, ग्रुप में समूह पता चल रहा है, तो इसको हम वर्ड कह सकते हैं, ठीक है। तो अब समझ में आया वर्ड क्या है? वर्ड जो है वो लेटर्स के ग्रुप से बनता है और उसका मीनिंग हमको क्लियर कट पता चलना चाहिए, तब हम उसको वर्ड कहते हैं। क्लियर है? अब नेक्स्ट हम लोग देखेंगे sentence, ठीक है। चलिए देखते हैं अब हम लोग sentence, ठीक है। ये हमारा लास्ट है। क्या है? A group of words which gives a complete sense is called sentence. थोड़ा थोड़ा इसका जो डेफिनेशन है ये वर्ड से सिमिलर डेफिनेशन है sentence का, ठीक है। क्या कह रहा है कि अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स, वहां पर क्या था, letter के ग्रुप से वर्ड बना था, ठीक है।
और यहाँ पर क्या है कि वर्ड्स के ग्रुप से हमारा क्या बनता है? sentence बनता है। लेकिन यहाँ भी कंडीशन दोनों के लिए सेम है। वहाँ क्या था? letter का अरेंजमेंट था। यहाँ वर्ड का अरेंजमेंट इतना सिस्टमैटिक ढंग से होना चाहिए कि हमको उस पूरे sentence का मीनिंग पता चले। ठीक है? क्या है? A group of words which gives a complete sense is called sentence. मतलब sentence क्या होता है? तो sentence जो है वो वर्ड्स का ग्रुप है। किसका ग्रुप है? वर्ड्स का ग्रुप है। लेकिन इस तरह से इस तरह से उसका ग्रुप बना होना चाहिए, इतना सिस्टमैटिक वे में उसका ग्रुप बना होना चाहिए कि उसका पूरा sentence का हमको मीनिंग क्लियर कट पता चले, तब हम उसको जाकर sentence कहते हैं। क्या कहते हैं? sentence कहते हैं। कुछ एग्जाम्पल देखिए। एग्जाम्पल है प्लीज गो आउट। तो ये ये देखिए ग्रुप ऑफ वर्ड्स है ना, तीन वर्ड है इसमें, तीन वर्ड का ग्रुप है और एक sentence बना हुआ है, और इससे हमको क्या है, मीनिंग का भी क्लियर कट पता चल रहा है, तो इसको हम sentence कह सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आइए, प्लीज आउट गो, ये इसका अरेंजमेंट क्या है, ढंग से नहीं किया हुआ है। इसके, इससे क्या है ना कि कंप्लीट सेंस का पता नहीं चल रहा है, कंप्लीट ये मीनिंगफुल नहीं है। ग्रुप ऑफ वर्ड्स तो है लेकिन मीनिंगफुल नहीं है, इसलिए हम इसको sentence नहीं कह सकते। यहाँ पर Mohan is a good boy, देखिए वर्ड्स का ग्रुप है और मीनिंग का भी पता चल रहा है कि मोहन अच्छा लड़का है। लेकिन यही यहाँ पर आ जाइए, बॉय गुड इज मोहन आ, यहाँ पर भी तो है ना, ये भी तो वर्ड्स का ग्रुप है, लेकिन हम इसको sentence नहीं कह सकते। क्यों नहीं कह सकते? क्योंकि इससे कुछ भी मीनिंग का पता नहीं चल रहा है। क्या है? कुछ भी मीनिंग का पता नहीं चल रहा है। ठीक है, तो अब आपको समझ में आया letter क्या है? तो वर्ड का स्मॉलेस्ट यूनिट letter होता है। वर्ड क्या है? तो letter का ग्रुप, letter का ग्रुप से वर्ड बनता है, लेकिन इस तरह उसका ग्रुप होना चाहिए कि उससे मतलब वो मतलब कहने का मतलब क्लियर कट आप इतना समझो कि ग्रुप ऑफ letter तो होगा लेकिन साथ में वो मीनिंगफुल होना चाहिए, तब जाकर हम उसको वर्ड कहते हैं। क्या कहते हैं? वर्ड कहते हैं। और sentence के लिए भी सेम है, ग्रुप ऑफ वर्ड्स तो होते हैं लेकिन वो भी मीनिंगफुल होना चाहिए, तब हम उसको जाकर sentence कहेंगे। तो ये तीनों चीज आपके क्लियर हो गया, अच्छे से क्लियर हो गया। अब फिर से एक बार फिर से रिवीजन कर लो। letter स्मॉलेस्ट यूनिट है वर्ड का। वर्ड क्या है? तो ग्रुप ऑफ लेटर्स है, लेकिन उसकी अरेंजमेंट इस तरह होना चाहिए कि वो मीनिंगफुल होना चाहिए। ठीक है, और नेक्स्ट है sentence. तो sentence क्या है? वो ग्रुप ऑफ वर्ड्स है। ठीक है, ग्रुप ऑफ वर्ड्स, लेकिन उसकी भी अरेंजमेंट इस तरह होना चाहिए कि उस पूरे sentence का हमको मीनिंग क्लियर कट पता चले। समझ में आ गया? मतलब letter से बना वर्ड और वर्ड से बना sentence. अगर कुछ इस तरह से देखें तो ऐसे ही है ना, छोटे छोटे letter से मिलकर बना रहे हैं वर्ड और वर्ड मिलकर बना रहे हैं sentence. तो आपको समझ में आ गया letter क्या होता है, वर्ड क्या होता है, sentence क्या होता है, बिल्कुल क्लियर है। तो अब कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। ठीक है, जैसे यहाँ क्या है कि वर्ड दिए हुए हैं लेकिन इसका अरेंजमेंट सिस्टमैटिक नहीं है, ये मीनिंगफुल नहीं है, लेकिन हमको इसको मीनिंगफुल बनाना है। ठीक है, इसको अच्छे से अरेंज करना है। और यहाँ sentence दिए हुए हैं, ये भी मीनिंगफुल नहीं है, इसको भी हमको अरेंज करना है। ठीक है, तो इन तीनों में एक एक को मैं करके बता रही हूँ आपको, और दो दो अगर आप सीख गए हो अच्छे से तो दो दो को आप फटाफट कमेंट में करके बताओ, ठीक है? तो चलिए देखते हैं क्या लिखा हुआ है। C A double S L, तो इससे क्या बनेगा? इससे पॉसिबिलिटीज है क्लास बनने का। क्या बनने का? Class, C L A double S, हो गया ना मीनिंगफुल। अब next I a girl M, क्या है? आई आ गर्ल एम, ये बिल्कुल भी मीनिंगफुल नहीं है, लेकिन इसको हम लोग को अरेंज करके मीनिंगफुल बनाना है, ठीक है? ये मतलब क्या है, ग्रुप ऑफ वर्ड्स तो है लेकिन sentence नहीं है, क्योंकि ये मीनिंगफुल नहीं है। तो चलिए हम लोग बनाते हैं इसको मीनिंगफुल। तो क्या होगा इसमें? I am a girl, clear है? अब अगर आपको भी अच्छे से समझ में आ गया तो चलिए फटाफट ये दोनों को और ये दोनों को, इन दोनों मतलब इन चारों का ही आंसर फटाफट कमेंट करके बताइए, ठीक है? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और उन लोगों के साथ खास करके जरूर शेयर करें जो वाकई में english सीखना चाहते हैं, चाहे वो जूनियर हो, सीनियर हो या कॉम्पिटेटिव लेवल का। ये जो बेसिक english है ये सबके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आपका बेस स्ट्रांग है तो आप आगे भी बहुत ही अच्छा कर सकते हो, ठीक है? तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।